नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। और आइए दोस्तों, हम आज इंटरनेट की जो है वो दूसरी वीडियो लेके आए हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है वो फर्स्ट वीडियो जो है वो वहाँ से जो है वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मिली होगी। सो आज हम जो है वो हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट जो है वो उसके बारे में स्टडी करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से जो है वो इंटरनेट जो है वो कितने सालों से पुराना, पहले से लेके आज तक जो है वो किस तरीके से इसकी जो है वो डेवलपमेंट हुई है। तो आइए दोस्तों इसकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों इसकी शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोज़ जो हैं तो वो आप तक जो है वो सीधी डायरेक्ट जो है वो आप तक पहुँच जाए। तो आइए दोस्तों इसकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे एक चीज़ बोलना चाहूँगा। सबसे पहले मैं एक मोटिवेशनल लाइन जो है वो उससे शुरुआत करना चाहूँगा कि ज़रा कामयाब तो होने दो मुझे दोस्त, फिर मेरे दिन भी बदल जाएंगे। जो चार लोग मेरे पीछे बातें करते हैं वह भी मेरे पीछे चले आएंगे। दोस्तों होता क्या है कि जब हम कोई काम करने की तैयारी करते हैं, चाहे कोई एग्ज़ाम है, जैसे आज की डेट में अगर हम देखें कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो ये जो एग्ज़ाम निकाले हैं, एग्ज़ाम कैलेंडर निकाला है, तो इनकी जो है वो तैयारी कर रहे हैं। लेकिन कुछ दोस्त जो हमारे ऐसे होते हैं, दोस्त हो गए या फिर हमारे आस पड़ोस के रहने वाले कुछ ऐसे होते हैं कि जो हमें बोलते हैं कि नहीं यार, जो डिमोटिवेट करते हैं, वो कहते हैं कि यार तेरे से जो है वो ये काम नहीं हो पाएगा। असल में वो ये चाहते हैं कि भाई ये काम जो है वो इस काम को ये बंदा नहीं करे, ठीक है, क्योंकि हमसे नहीं हो पा रहा है तो ये क्यों करे, ठीक है। एक्चुअल में वो ये चाहते हैं और वो आपको डिमोटिवेट करते हैं। और हम भी क्या करते हैं कि उनकी बातों में आकर के अपना जो हमारा मोटिवेशन लेवल जो होता है उसको हम गिरा देते हैं, और जिसकी वजह से क्या होता है कि हम भी जो है वो ऐसा फील करते हैं कि हाँ यार हमसे जो है वो ये चीज़ नहीं हो पाएगी। लेकिन दोस्तों अगर हम यहाँ पर अपने आप को पॉजिटिव मोड की तरफ लेके चलें और हम जो है वो उसकी उसको बूस्टअप करके, अपनी मोटिवेशन को बूस्टअप करके जो है वो अपनी तैयारी में लगे हैं और बाद में जो है वो हम उसी एग्ज़ाम को या फिर उस काम को जो है वो मुकम्मल करते हैं, तो वही दोस्त वो जो हमें कहते थे ना कि तेरे से नहीं हो पाएगा, तो वही दोस्त जो है वो कल को हमें ये बोलेंगे कि यार हमें तो पता था तू ही कर पाएगा, तू नहीं कर पाएगा तो और कौन कर पाएगा। तो इसी मोटिवेशन के साथ दोस्तों आज हम जो है वो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आज बता दूं कि इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो है वो इस वीडियो में हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। एक है अर्पानेट, अर्पानेट के बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद एनएसएफ नेटवर्क जो है वो उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम ईमेल के बारे में बात करेंगे, डब्ल्यू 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 के बारे में बात करेंगे और इंटरनेटवर्किंग प्रोटोकॉल जो है वो ये क्या होते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इंटरनेट जो है वो क्या होता है, किस तरीके से जो है ये काम करता है। दोस्तों सबसे पहले देखो क्या होता है कि इंटरनेट जो है वो मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क है, मतलब जो इंटरकनेक्ट करता है यार बहुत सारी चीज़ों को। जैसे हमारे पास जैसे कीबोर्ड हो गया, या ये माउस हो गया, या फिर स्पीकर्स हो गए, तो इन सब चीज़ों के थ्रू जो है वो हम एक वीडियो बनाते हैं। तो वो जो वीडियो जो होती है तो उसको इंटरनेट के थ्रू हम क्या करते हैं, स्प्रेड करते हैं। सर्वर के थ्रू क्या करते हैं, हम स्प्रेड करते हैं। तो इंटरनेट क्या करता है कि डिफरेंट डिवाइसेस जो होते हैं तो उनको क्या करता है, इंटरकनेक्ट करता है। सपोज करो हमारे पास एक फ़ोन है, ठीक है, मेरे पास एक फ़ोन है, ठीक है, तो मेरे को किसी को फ़ोन करना है, ठीक है, यहाँ पर एक फ़ोन है और एक फ़ोन जहाँ पर है, मेरे को किसी को फ़ोन करना है, उसके बीच में जो है वो एक चीज़ रहती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं टावर, ठीक है। पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी बता रहा हूँ, उसके बाद जो है वो जो रेलेवेंट टॉपिक जो है वो रेलेवेंट जो मटेरियल जो है तो उसके बारे में भी हम डिस्कस जो है वो करेंगे। देखो क्या होता है कि मैं अपने मोबाइल के ऊपर जो है एक नंबर जो है वो उसको डायल करता हूँ और यहाँ से क्या होता है कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं उनके थ्रू जो है ये मेरा फ़ोन जो है वो मैसेज भेजता है किसको, टावर को। अब इस टावर के ऊपर प्लेट्स लगी होती हैं और यहाँ से वायर्स लगी रहती हैं और इसके नीचे जो है वो एक क्या बना होता है, सर्वर रूम बना रहता है। वो जो सर्वर रूम होता है उसको हम बोलते हैं डेटा सेंटर बोलते हैं, ठीक है। डेटा सेंटर में सर्वर रूम बना रहता है, वहाँ पे वो मैसेज आता है कि हाँ भाई उसको जो है वो यहाँ से फ़ोन आया है, इस नंबर पे जो है वो फ़ोन किया है। ये क्या करता है कि जितने भी बाकी आसपास के जितने भी, जैसे एक यहाँ पर हो गया टावर, एक यहाँ पर हो गया, यहाँ पर हो गया, उस एरिया में या फिर बाहर के एरियाज में, ठीक है, जितने भी टावर हैं सभी को मैसेज जो है वो भेजता है। और ये सारे टावर जो हैं ये अपने सर्वर को जो है वो मैसेज भेजते हैं कि हाँ भाई ये जो नंबर, जिस नंबर पे कॉल आ रही है तो इसको जो है वो ट्रेस करो कि हाँ भाई कहाँ पर है, ठीक है। तो ये जो टावर होता है ये क्या करता है कि अपने इसको सर्वर को उसने मैसेज भेजा कि हाँ भाई, लेकिन इसी के एरिया में क्या होता है वो नंबर जो है वो मिल जाता है जहां पर इसने जो है वो कॉल की थी, ठीक है। तो ये क्या करता है कि उसके थ्रू, ठीक है, ये जो सर्वर जो होता है तो उसके थ्रू जो है तो उसकी कॉल को जो है वो यहाँ पर पहुंचाता है, ठीक है। तो यहाँ से हम जो है वो दूसरे फ़ोन जिसका नंबर मिलाया था वो जहाँ पर है तो इसके साथ जो है वो हम बात कर सकते हैं। और इसके लिए जब हम पहली बार कॉल करते हैं ना तो इसके लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, फिर दोबारा से हम कॉल करते हैं थोड़ा कम टाइम लगता है। तो यही कारण होता है क्योंकि जब दोबारा हम कॉल करते हैं तो इसको पता होता है, इसके सर्वर को पता होता है कि हाँ भाई उस टावर, उस सर्वर के जो है वो उसके जो है वो इन्फ्लुएंस में जो है ये नंबर है, तो ये सीधा जो है वो कॉल वहाँ पे जो है वो ट्रांसफ़र कर देता है। तो ये पहली बार जब हम करते हैं कम टाइम लगता है, दूसरी बार जब हम करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा लगता है, दूसरी बार जब हम करते हैं कॉल करते हैं तो थोड़ा कम टाइम लगता है। तो यही कारण होता है, ठीक है। तो ऐसे जो है ये सब काम जो है ये किसकी वजह से, सर्वर और इंटरनेट जो है वो इसमें इंपॉर्टेंट रोल जो है वो उसका होता है, एक चीज़। दूसरी चीज़ दोस्तों हम बात करें अगर कि दूसरी चीज़ दोस्तों, हम एक चीज़ और के बारे में बात करते हैं जो है सर्वर, ठीक है। सर्वर का इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो हम जो बोलते हैं कि हाँ भाई सर्वर जो है तो वो किस तरीके से जो है वो इन्फॉर्मेशन जो है वो पहुंचाता है, ठीक है। तो हम सर्वर के साथ जो है वो कैसे जो है वो कनेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों इसके दो तरीके होते हैं, दो तरीके होते हैं। एक होता है या तो सैटेलाइट के थ्रू, ठीक है, सर्वर जो है वो सर्वर के साथ हम जो है वो कनेक्ट हो सकते हैं। तो दूसरा जो होता है या फिर ऑप्टिकल फाइबर केबल जो होती हैं, ऑप्टिकल फाइबर केबल जो होती हैं, तो उनके थ्रू जो है वो हम सर्वर के साथ जो है वो कनेक्ट होते हैं। और जनरली ऐसा ही होता है, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जैसे कि फेसबुक हो गई, गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया या फिर अमेजॉन हो गई, ये सारी अमेरिकन कंपनीज हैं। तो इनके जो सर्वर हैं तो ये अमेरिका में है, ठीक है। ये कंपनीज क्या करती हैं कि अपनी जो है वो जो ऑप्टिकल फाइबर केबल्स जो हैं तो उनको बिछा देती हैं। जहाँ पे ज़मीन है तो ज़मीन के नीचे गाड़ देंगी और जहाँ पे समंदर है तो समंदर के नीचे जो है वो उसको गाड़ देंगी। क्यों? अब देखो यहाँ पर क्या है, हमारे पास दो तरीके हैं, या तो हम सैटेलाइट के थ्रू भी हम कर सकते हैं या फिर इनके थ्रू। और ऐसा क्यों होता है कि ये ऑप्टिकल फाइबर केबल जो होती हैं तो इनके थ्रू ही जो है वो इनका ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? दोस्तों ऐसा होता है कि ये जो ऑप्टिकल फाइबर केबल्स जो होती हैं तो इनमें लाइट के थ्रू जो है वो सिग्नल जाता है, ठीक है, लाइट के थ्रू। और ये हमें पता है कि लाइट जो है तो वो मतलब स्प्रेड होती है फास्टेस्ट, सबसे ज़्यादा जो है वो फास्टेस्ट क्या होता है, लाइट होती है। तो तभी जो है वो इनका जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। और उसके बाद दोस्तों क्या होता है, एक आईपी एड्रेस होता है। आईपी एड्रेस जो है तो वो हमें इस चीज़ के बारे में बताता है कि जो डेटा हमारे पास आ रहा है तो वो कौन सा सर्वर जो है वो जिसके थ्रू जो है वो डेटा हमारे पास आ रहा है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी एक मतलब कहानी के टाइप पे, लेकिन हमें जो है वो यहाँ पर कहानी के टाइप पे नहीं समझना होगा इंटरनेट को। क्यों? क्योंकि हमें देखना है इसको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए दोस्तों उसकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूँ कि in 1969 the University of California at Los Angeles, the University of Utah were connected as the beginning of the ARPANET. ARPANET की फुल फॉर्म क्या होती है? Advance research project agency network, world's first optical operational packet switching network. The goal of this project was to connect computers at different universities and US defence. सबसे पहले क्या होता है, 1969 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया, ठीक है, ने क्या किया, डेवलप किया 1970, मतलब डार्पा जो था तो उसने जो है वो डेवलप किया था किसको, अर्पानेट को। और अर्पानेट जो था तो ये क्या था, एक डब्ल्यू ए एन था, वाइड एरिया नेटवर्क था, ठीक है, क्या था, एक होता है हमारे पास एल ए एन ठीक है, और एक होता है हमारे पास एम ए एन ठीक है, एक एल ए एन होता है, एक एम ए एन होता है, और मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है, और एक होता है W N wide area network. तो उसने जो है इसको जो है वो डेवलप किया था, ठीक है। तो इसके बारे में हमें सिर्फ ये देखना है कि 1969 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया और यूनिवर्सिटी ऑफ ऊटा ये दोनों कनेक्टेड हुई थी किसकी वजह से? अर्पानेट की वजह से। अर्पानेट की फुल फॉर्म क्या होती है? Advance research project agency network. उसके बाद क्या आ गया कि वर्ल्ड का first operational packet switching network था ये, वर्ल्ड का first operational packet switching network था क्या? अर्पानेट। और गोल जो था इस प्रोजेक्ट का कि कंप्यूटर्स जो थे तो उनको कनेक्ट करना डिफरेंट यूनिवर्सिटीज और यूएस डिफेंसेस। देखो यूएस डिफेंस जो है ये बहुत बड़ा है, जैसे ये आ गया बहुत बड़ा यूएस डिफेंस सिस्टम, ठीक है। तो कोई सिस्टम यहाँ से यहाँ पे कनेक्ट करेगा, यहाँ से इसी पूरे को जो है वो कनेक्ट करना, ये इसका जो था मेन गोल था। तो ये था अबाउट अर्पानेट के बारे में। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं किसके बारे में, एनएसएफ नेटवर्क के बारे में। उसके बाद क्या होता है, 1970 में, 1970 में एक और फेडरल एजेंसी थी, तो उसने क्या किया, नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क जो था वो बनाया, ठीक है। ये जो नेटवर्क था ये ज़्यादा कैपेबल था as compare to ARPANET. ARPANET के मामले में ये ज़्यादा क्या था, कैपेबल था, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक रिसर्च के लिए बनाया गया था, उसके बगैर जो है इसका कोई और काम नहीं था। तो ये था क्या, नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क, ठीक है, नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि नाइनटीन एटीज़ में, एक मिनट, नाइनटीन एटीज़ में क्या होता है कि बहुत सारी इंटरनेट की एप्लीकेशंस आ गई, जैसे कि ईमेल आ गई, न्यूज़ ग्रुप्स हो गए, या फिर file transfer facility means file transfer protocol हो गया। सबसे पहले हम बात करते हैं ईमेल की। अब ईमेल जो होती थी इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल। हालांकि ये एक अलग से टॉपिक है तो इसके बारे में हम अलग वीडियो जो है वो बनाएंगे। तो ईमेल के थ्रू जो है जैसे हम क्या करते हैं, एक फ़ोटो जो है वो किसी को भेजना है, ठीक है, तो वो फ़ोटो क्या होता है, छोटे छोटे पैकेट्स में जो है वो बंट जाता है और उन पैकेट्स के ऊपर क्या होता है कि आईपी एड्रेस लिखा जाता है और उसको जो है वो भेजा जाता है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में। और ये सब जो है प्रक्रिया जो होती है ये इंटरनेट की मदद से जो है वो होती है। उसके बाद हम बात करते हैं न्यूज़ ग्रुप्स। अब न्यूज़ ग्रुप्स क्या करते हैं कि जो भी मैसेज जो है वो उनको एक्सचेंज करना है, तो ये सब भी जो है थे, तो ये इंटरनेट की वजह से शुरू की मदद से जो थे वो भेजते थे। उसके बाद हो गया कि जो F T P file transfer protocol, actually इसका काम ही यही था कि फाइल्स जो हैं तो उनको ट्रांसफ़र करना, किसके थ्रू, कुछ प्रोटोकॉल्स थे, उन प्रोटोकॉल्स के थ्रू, ठीक है। तो ये सब जो है वो शुरुआत हो गई नाइनटीन एटीज़ में, ठीक है। और ये सब किसकी वजह से शुरुआत हुई, ये सब इंटरनेट की मदद से जो है ये सारे काम होने लगे।
उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि 1990s में क्या होता है कि एक एप्लीकेशन आती है जिसका नाम होता है वर्ल्ड वाइड वेब, जिसने क्या किया कि जो इंटरनेट को जिस तरीके से उससे पहले जो है वो इस्तेमाल किया जाता था, उस तरीके को, उस रास्ते को ही उसने बदल दिया। अब डब्ल्यू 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 जो है वो एक सिस्टम है जिससे क्रिएट किया जा सकता है, या फिर ऑर्गेनाइज करते हैं, या फिर डॉक्यूमेंट्स को हम लिंक कर सकते हैं, लिंकिंग कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स को, जिसको क्रिएट किया गया था एक ब्रिटिश साइंटिस्ट के द्वारा, और उस साइंटिस्ट का नाम था टिम बर्नर्स ली, ठीक है। उनके द्वारा जो है इसको जो है वो क्रिएट किया गया था। तो यहाँ से भी क्वेश्चन जो है वो बन सकता है कि डब्ल्यू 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 जो था तो उसको क्रिएट किसके द्वारा जो है वो किया गया था, टिम बर्नर्स ली। इन 1993 में क्या होता है, मार्क एंड्रीसन जो थे तो उन्होंने मोसैक ब्राउजर जो था तो उसको भी डेवलप किया था, ठीक है। दोस्तों आज की डेट में अगर हम देखें ना, और इंटरनेट और डब्ल्यू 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 इन दोनों ही चीज़ों ने क्या कर दिया है कि पूरा होल जितना भी संसार है तो पूरे को कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। आज की डेट में कौन है जो इंटरनेट से जो वंचित रह गया होगा? सारे लोग जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड हैं, चाहे वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो फेसबुक का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। दोस्तों अब हम बात करते हैं इंटर नेटवर्किंग प्रोटोकॉल के बारे में। अब इसमें क्या होता है कि हम कोई अगर किसी को मैसेज भेजते हैं तो वो किस तरीके से वो मैसेज जो है वो किसी को पहुंचता है, ठीक है। कोई मैसेज किसी को भेजा जाता है तो किस तरीके से मैसेज जो है वो उसके पास पहुंचता है, तो इसके लिए डिस्कस करते हैं। TCP IP is the communication protocol for the internet. देखो इंटरनेट जो है उसके लिए टीसीपी आईपी जो है वो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, ठीक है। The TCP I IP protocol has two parts, इसके दो पार्ट्स होते हैं, एक टीसीपी और एक आईपी। सबसे पहले बात करते हैं हम ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल के बारे में। ये क्या होता है? जो प्रोवाइड करता है रिलायबल ट्रांसपोर्ट सर्विस जो है वो प्रोवाइड करता है। देखो सबसे पहले क्या होता है कि जो टीसीपी जो होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो होता है, वो कन्वर्ट करता है मैसेज को सेट ऑफ पैकेट्स में, ठीक है, छोटे छोटे पैकेट्स में जो है वो, उसको जो है वो कन्वर्ट करता है। इसके लिए टीसीपी जो ऑपरेट्स करता है उसको हम बोलते हैं पैकेट स्विचिंग टेक्निक जो है वो उसको बोलते हैं, ठीक है, जो कि मैं अभी बताने वाला हूँ। देखो हम क्या करते हैं, किसी को, ये एक हमारे पास मैसेज है, एक मिनट यार, ये लिख रहा नहीं है। जैसे ये मेरे पास एक मैसेज है, एक मिनट, क्यों नहीं लिख रहा? हाँ, ये मेरे पास एक सपोज करो मैसेज है, ठीक है। तो ये मैसेज मेरे को यहाँ पे जो है वो पहुँचाना है, ठीक है। तो टीसीपी जो है वो यहाँ पर ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो है वो किस तरीके से काम करता है कि मैसेज को, ये जो मैसेज है, जैसे ये एक मैसेज भेजा तो मैसेज में मैंने एक फ़ोटो जो है वो भेजनी है, इसको वो क्या, क्या करता है, छोटे छोटे पैकेट्स में जो है वो इसको डिवाइड कर देता है, छोटे छोटे पैकेट्स में। अब छोटे छोटे पैकेट्स जो हैं वो यहाँ से लेके यहाँ पर जो है वो जा रहे हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे पैकेट्स जो हैं वो कहाँ पर जा रहे हैं, यहाँ पर जाएंगे, ठीक है। स्मॉल स्मॉल पैकेट्स हैं। अब हर एक पैकेट जो होगा, जैसे ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, हर एक पैकेट का अपना जो है वो उसके ऊपर एड्रेस जो है वो लिखा होगा, एड्रेस सीक्वेंसिंग फॉर्मेशन इंफॉर्मेशन जो है वो इसके ऊपर लिखी होगी, ठीक है। ये जो इंफॉर्मेशन जो होगी क्यों लिखी होगी, क्योंकि जो एड्रेस जो है ना, ए, मतलब ये जो पैकेट्स जो हैं तो ये डेस्टिनेशन यहाँ तक पहुँचाना है ना, तो यहाँ पर जो है ये सारे पहुँच जाएं। ऐसा भी हो सकता है कि कोई या-, यहाँ से आएगा, कोई यहाँ से जाएगा, कोई यहाँ से जाएगा, लेकिन डेस्टिनेशन पे यहाँ पर पहुँचना है तो ये सारे एड्रेस इसीलिए इनके ऊपर लिखा होता है पैकेट्स के ऊपर कि ये डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएं। अब यहाँ पे आके क्या होता है, अब जैसे ये सारे पैकेट्स जो हैं वो यहाँ पर पहुँच जाते हैं, ठीक है, ये बंदा है इसके फ़ोन पे जो है वो पहुँच जाते हैं, सपोज करो यहाँ पर, तो फिर वहाँ पर वो उसको खोलता है, जैसे वो खोलता है तो ये पैकेट्स जो हैं वो ये जुड़ना शुरू हो जाते हैं ऐसे ऐसे। तो देखो हम क्या करते हैं, कई बार ऐसा होता है ना कि कोई पिक्चर हमारे पास आती है तो हम उसको डाउनलोड करते हैं, तो वो क्या होती है, पहले इतनी सी खुलती है, फिर इतनी सी खुलती है, फिर इतनी सी खुलती है, धीरे धीरे ऊपर से नीचे की तरफ जो है वो खुलती है। तो वो वही प्रोसीजर होता है कि जो पैकेट्स जो होते हैं तो पूरी पिक्चर में दोबारा से वो कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है ये अपना टीसीपी, ठीक है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसके बाद हम बात करते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल के बारे में, IP. Internet protocol allows different computers to communicate by creating a network of networks, ठीक है। अब ये क्या करता है इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है वो ये क्या करता है, इसके बारे में बताता हूँ मैं। ये इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होता है ये हैंडल करता है किसको, जो डिस्पैच ऑफ पैकेट्स होते हैं ना, जो जहां से डिस्पैच हो गए हैं, एक जगह से दूसरी जगह के लिए डिस्पैच हो गए हैं, ये उनको हैंडल करता है। कौन? इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होता है वो उनको हैंडल करता है, ठीक है। और जो मतलब उनके ऊपर जो एड्रेस लिखा है, ठीक है, उनके ऊपर जो जो पैकेट्स हैं उनके ऊपर एड्रेस लिखा है, क्या वो प्रॉपर डेस्टिनेशन पे पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे हैं, तो उन सब चीज़ों को जो है वो देखता है, ठीक है, क्योंकि वो मल्टीपल नेटवर्क्स के थ्रू जो है वो यहाँ से आ रहे हैं। कई बार ऐसा भी होता है ना कि कोई अगर एड्रेस दूसरा होगा तो दूसरी जगह पे चले जाएगा, तो वो जो इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होता है वो ये देखता है कि जो आईपी एड्रेस जो इस, इनके ऊपर लिखा है वो सेम है, वो वही है ना जो जहाँ पर पहुँचना चाहिए, और वो डेस्टिनेशन, उस डेस्टिनेशन पे वो मैसेज जो है वो पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है, तो ये सब चीज़ें जो है वो इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होता है तो वो देखता है, ठीक है। तो ये था इंटरनेटवर्किंग प्रोटोकॉल के बारे में। इसमें हमने पढ़ा टीसीपी आईपी के बारे में, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल के बारे में। तो ओके दोस्तों, ये था हमारा हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट के बारे में। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो जो है वो आने वाली है तो उसमें हम बात करेंगे कि जो इंटरनेट कनेक्शंस जो हैं तो उनके बारे में। उसके साथ ही हमारा जो इंटरनेट का जो टॉपिक जो होगा ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। सो दोस्तों, आई होप आपको जो है वो वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ जो है वो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, ताकि जो इन्फॉर्मेशन जो है वो उन तक भी पहुंच सके और मेरे को जो है वो मोटिवेशन मिल सके कि जैसे ही ज़्यादा से ज़्यादा आदमी जो है वो देखेंगे वीडियो को तो मुझे ये मोटिवेशन मिलेगी कि मैं अच्छे से अच्छा जो है वो अपना काम जो है वो करूं, अच्छी से अच्छी ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च करूं, ताकि रेलेवेंट टॉपिक जो है वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो आप तक जो है वो पहुँच सके। So thank you so much guys.